नमस्कार, मैं हूं राहुल राजपूत। बड़ी खबर sitapur से, पांचवी बार निकाह करने पहुंचा 7 बच्चों का पिता, आरोपी के बच्चों ने मौके पर पहुंचकर पिटाई कर दी। तो sitapur से बड़ी खबर, पांचवी बार निकाह करने पहुंचा 7 बच्चों का पिता, आरोपी के बच्चे मौके पर पहुंचे, अपने पिता की जमकर पिटाई की। बवाल के बाद मौके से पांचवी दुल्हन वो फरार हो गई। चोरी छिपे पांचवी शादी करने जा रहा था आरोपी। कोतवाली देहात क्षेत्र के सिटी स्टेशन का यह मामला बताया जा रहा है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं इस वक्त की, sitapur से पांचवी बार निकाह करने निकला था शख्स, जो कि 7 बच्चों का पिता बताया जा रहा। आरोपी के बच्चे मौके पर पहुंचे और अपने पिता की ही जमकर धुनाई कर दी। तस्वीरें देखिए। और इस बीच मौका मिलते ही जो दुल्हन बनी थी वो भाग निकली। तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें देखिए। कोतवाली देहात क्षेत्र के सिटी स्टेशन का मामला बताया जा रहा है। तो पांचवी बार निकाह करने पहुंचा था ये शख्स और सूचना जैसे ही बच्चों को लगी, हालांकि बताया जा रहा है इसके 7 बच्चे हैं, बच्चे मौके पर पहुंचे और अपने पिता की ही जमकर धुनाई कर दी पांचवी बार निकाह करने को लेकर। लेकिन इस बीच मौका मिलते ही दुल्हन फरार हो गई। तो ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें देखिए। कोतवाली देहात क्षेत्र के सिटी स्टेशन का यह मामला बताया जा रहा है। तो sitapur में पांचवा निकाह करने पहुंचा 7 बच्चों का पिता और इस बीच सूचना इस शख्स के बच्चों को लग गई। बच्चे मौके पर पहुंचे, अपने पिता की ही जमकर धुनाई करते नजर आए और इस बीच वो हंगामा होता रहा। तो जो पांचवी दुल्हन, हालांकि जो महिला थी, लड़की थी, वो भाग निकली है।
मेरे पापा 5-6 महीने से खर्चा पानी नहीं दे रहे थे। आज हमें पता चला कि वो निकाह कर रहे हैं किसी और औरत से। ये मेरे बाप का 5वां निकाह था। तो हमारे सुनने में आया कि वो जो घर वाले हैं औरत के, वो जो है मेरे बाप से जायदाद प्रॉपर्टी अपनी लड़की के नाम करवा रहे हैं, क्योंकि हमारे पास खाने पीने का कुछ था नहीं, सारा सब कुछ तो वो दे ही नहीं रहे थे। बाकी बचा कुचा जो भी था घर ही था, घर कह लीजिए थोड़ा बहुत, तो वो भी उस औरत के नाम कर रहे थे। तो जब हमें ये बात पता चली तो हम लोग जो है आए थे उनसे बात करने के लिए। तो जैसे ही हम उनके घर में एंटर हुए, बस हमने उनसे पूछा था, अपना बस इंट्रो दिया, बताया कि हम कौन है, बस उन्होंने मारना शुरू कर दिया। इतनी भीड़ थी कि कितनी औरतों ने आके मारा, पेट पे बैठ गए, बाल नोचे, बहुत बुरी तरीके से।
ये बताइए कि
तो आरोप इस शख्स पर यह लग रहा है कि ये पहले से हालांकि 4 शादी कर चुका था, 5वीं करने जा रहा था और जो इससे पहले परिवार था खर्चा पानी ये शख्स दे नहीं रहा था। आरोप ये भी कि जिससे ये शादी करने शख्स जा रहा था उसके परिवार वालों ने दबाव बनाया कि जमीन जायदाद लड़की के नाम कर दी। सूचना जब इन लोगों को मिली तो मौके पर पहुंचे बच्चे और जो इससे पहले बीवियां थी वो पहुंची, जमकर मारपीट की जाती है, धुनाई की जाती है इस शख्स की। और इस बीच बताया जा रहा है कि मौका मिलते ही जो दुल्हन बनी थी, जो इस शख्स से पांचवी, हालांकि वो शादी करने जा रही थी, शख्स पांचवी शादी करने जा रहा था, वो दुल्हन मौके से भाग निकली। अभिषेक हमारे साथ जुड़े हैं सहयोगी। अभिषेक, जरा पूरी खबर तफसील से बता दीजिए।
राहुल राव जी, आपको बता दें कि यह मामला कोतवाली देहात के नगरा इलाके का मामला है, जहां पर 7 बच्चों का पिता पांचवा निकाह करने जा रहा था, जिसकी जानकारी उसके बच्चों को लगने के बाद उसकी मां और बच्चे चोरी छुपे गेस्ट हाउस में पहुंचते हैं और वहां पर विवाह में हंगामा कर देते हैं। उसके बाद अपने पिता को बेरहमी से पीटते हैं और मामले की जानकारी पुलिस को देते हैं। बच्चों ने बताया है कि उसने इससे पहले 4 शादियां की, जिसमें पहली पत्नी को तलाक दे दिया था और दूसरी पत्नी से उसके 7 बच्चे थे, बल्कि तीसरी और चौथी पत्नी की शादी चोरी छुपे करने के बाद दोनों को हज पर भेज दिया और पांचवी शादी करने को फिराक में था, जिसमें बच्चों ने खलल डाल दिया है।
जी,
और फिलहाल मामले में पुलिस ने आरोपी पिता को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी। जी
कहां है अभी ये शख्स जो पांचवी शादी करने जा रहा था?
राहुल जी, जैसा कि बच्चों ने पुलिस को सूचना दी थी, उसके बाद उसने पुलिस ने बच्चों पिता को हिरासत में ले लिया है और पुलिस बच्चों की तहरीर का इंतजार कर रही है। फिलहाल पुलिस का साफ तौर पर कहना है कि तहरीर आने के बाद आरोपी पिता के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
जिस तरीके से पोल खुली कि पहली बार निकाह किया, फिर दूसरी से 7 बच्चे, तीसरी और चौथी को हज पर भेज दिया, पांचवी शादी करने जा रहा था। हालांकि सब खुलासे के बाद जो बाकी महिलाएं जो बीवियां हैं, क्या उनका भी कुछ कहना है?
जैसा कि ये पूरा मामला रात का है, जिसके बाद से वीडियो भी सामने आए हैं और लाइव वीडियो भी मारपीट हुई है, वीडियो भी वायरल हुआ है।
जी
पत्नी ने साफ तौर पर आरोप लगाया, लेकिन दूसरी पत्नी के अलावा अभी पहली पत्नी से तलाक हो चुका है और तीसरी और चौथी पत्नी है वो हज पर गई है। तो फिलहाल अभी दूसरी पत्नी ने आरोप लगाया है, बाकी तीसरी और चौथी पत्नी आने के बाद भी।
चलिए अभिषेक, धन्यवाद इस जानकारी के लिए। तो हालांकि पहली पत्नी को तलाक देकर दूसरी बार निकाह करता है, जिससे 7 बच्चे और यही बच्चे पहुंचकर अपने पिता को जमकर मारते पीटते हैं। वहीं तीसरी और चौथी बार निकाह करने के बाद उन दोनों को हज पर भेजा इस शख्स ने। बताया जा रहा है कि पांचवी बार निकाह करने पहुंचा था और दूसरी जो बीवी थी उसके 7 बच्चे वो सभी पहुंच जाते हैं, जमकर अपने पिता को मारते पीटते हैं जख्मी हालत में। हालांकि पुलिस हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है।